Next question. Question says in a guitar, two strings A and B made of same material are slightly out of tune and produce beats of frequency 6 hertz. When tension is B is slightly decreased, the beat frequency increases to 7 hertz. If the frequency of A is 530, हमें बताना है ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ B क्या होगी। अगेन बीट्स का सिंपल सवाल है। सो, ये आपकी वायर A और ये आपकी वायर B, ऑलराइट। और इन दोनों के बीच में, अच्छा इसकी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी आपको 530 हर्ट्ज दे रखी है और दोनों के बीच में जो डिफरेंस है 6 का है। इसका मतलब ये है कि ये या तो 536 होएगा या 524 होएगा, इन दोनों में से कोई एक वैल्यू आएगी, या तो ये या ये, ठीक है। आ, क्योंकि दोनों के बीच का डिफरेंस आपका 6 है, सो या तो उससे 6 ज़्यादा होएगा या 6 कम होएगा। नाउ नेक्स्ट हमने क्या किया, tension in B, tension is B in slightly decrease. तो इस वाले बी में, आ, एक मिनट रुको, उल्टा कर दिया हमने, ओहो, आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आपका 530 होएगा और ये वाला आपका 536 या 524 होएगा। ऑलराइट, नाउ अब हमने क्या किया है कि बी में टेंशन थोड़ी, अ, वो कर दी है, अ, डिक्रीज कर दी है, तो इसकी टेंशन जो है वो डिक्रीज की। अ, ये बात अपने को पता है, फ्रीक्वेंसी जो है वो अंडर रूट टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। One by two L T by under root T by mu, वो सारी कहानी नहीं करते, बट ये डायरेक्टली आपकी, अ, इन प्रोपोर्शनल होगी अंडर रूट के। तो टेंशन डिक्रीज की है, इसका मतलब ये है कि इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो डिक्रीज हो गई। नाउ फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हुई है और उस केस में ये जो डिफरेंस है आपका ये 7 हो गया। नाउ थोड़ा सा इन दोनों को डिक्रीज करके देखते हैं, तो ये वाली जो वैल्यू है इसको अगर आप डिक्रीज करेंगे तो ये हो गया 535 या फिर 534 या फिर 533 हो सकता है। इसे डिक्रीज करेंगे तो आ गया 523, 522 and so on and so forth. Now इससे अगर हम देखेंगे इसका डिफरेंस आपका 7 नहीं आ रहा है, इससे आपका डिफरेंस और इनफैक्ट कम हो रहा है, वो 6 की बजाय 5 या 4 या 3 हो रहा है, तो ये अपना ऑप्शन नहीं है। सो 536 is not the right answer, 524 is the right answer. उसके बाद अपनी फ्रीक्वेंसी इसकी बढ़ रही है, so which means, uh, 524 would be the right answer.